सुप्रभांद, मेरा नाम है अक्ष ओजा, मैं आप लोगों को बहुत ही रुमान चक नेवले और साप ये कहने सुनाने वाला हूँ एक ज्यानी जी थे जो अपने छोटे बत्चे और पत्नी के साथ रहते थे एक दिन ज्यानी जी अपने खिट से लोट रहे थे फिर उन्होंने एक नेवले का बच्चा देखा, वो उसे घर ले आए फिर उन्हों की पत्नी ने उस नेवले के बच्चे को अपने पुत्र समान पाला फिर कुछ महीनों बाद वो नेवले का बच्चा बढ़ा हो गया पर ग्यानी जी का बच्चा तब भी चोटा टा फिर कुछ दिनों बाद ग्यानी जी काम पी गए और उनकी पत्नी ने उस छोटे बच्चे को पाल निमडा लिया और एक पानी का लोटा लेने चली गई और फिर उसने लेवले को कहा कि वो बच्चे का धियान रखे फिर जब थोड़ी दिर बाद वो वापिस आई तो उसने देखा कि नेवले के मुँँ और पंजो पर खून लगा है तो उसने सोचा कि उसने बच्चे को खा लिया फिर वो मटका लेकर उसके सर पे फोर दिया और ड़ने से उसे मार दिया फिर जब वो थोड़ी दिर बाद घर में वापिस गई तो उसने देखा कि बच्चा खुछी से पालने में खेर रहा है और उसने जमीन पर देखा वहाँ पर एक साप मरा हुआ पड़ा था तो उसने समझने में बिल्कुल भी देखी नहीं करी कि वो साप उस बच्चे को काटने आया था और नेवले ने उसको बचा लिया हमें इससे यही सीख मिलती है कि हमें बिना सोचे समझे जल्जी बाजी में कुछ भी ने करना चाहिए हो ना पुरे ना हमेशा बुड़ा ही होता है धन्यवाद